सब्सक्राइब कीजिए मॉम्स मैजिक टेश्टी फूर्ड चैनल को साथ में बेल आइकन भी दबाईए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार मैं राधा दूबे मॉम्स मैजिक टेश्टी फूर्ड में आपका स्वागत करती हूँ आज हम बनाएंगे बाजार के ठेले वाले जैसे पानी पूरी की पूरी जो की होगी बिल्कुल परफेक्ट फूली फूली और क्रिस्पी और साथ में मैं आपको सही मेजर्मेंट बताऊंगी जिससे की आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो तो आप इस वीडियो को अंतक देख आटे और सूजी का मेजर्मेंट बहुत इंपॉर्टेंट है तो यहाँ पे इस पूरी को बनाने के लिए गेहूं के आटे और सूजी का मेजर्मेंट बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए अब हम इसमें डालेंगे आधा कप सूजी इसे बनाने के लिए आप मोटी सूजी का इसा आधी होनी चाहिए यहां पर मैंने 12 चम्मच गिहूं के आटे में 6 चम्मच सूजी को डाला है अगर आप पूरियां ज्यादा बनाना चाहते हैं तो यही मेजरमेंट फॉलो करके आप आटा ज्यादा या कम ले सकते हैं अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पाइं डालेंगे और इसका एक सक्त डो लगा कर तयार करेंगे जैसा सक्त डो हम पूरियों के लिए लगा कर तयार करते हैं उससे भी ज्यादा सक्त डो लगा कर हमें इसे तयार करना है जितनी पानी की जरूरत होगी उतना उतना डाल कर इस डो को हम लगाएंगे अगर आप इसमें एक साथ पानी डाल देंगे तो जो आपका डो है वो गीला हो जाएगा और आपको जो पूरिया है वो अच्छी तरह से नहीं बन पाएंगी तो इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पाएंड डाल कर इसे हाथों से अच्छी तरह से मसल मसल कर इसका डो तयार करेंगे अगर आप इस डो को लगाने के लिए इस तरीके की थाल या परात का यूज़ करेंगे तो आपको इस डो को मसलने में काफी आसानी होगी तो इस तरीके से मसल मसल का इसका हमने सक्त डो बना कर तैयर कर लिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी के आटे से भी कड़क डो लगा कर हमने तयार किया है सूजी हमारी अची तरह से फूल जा है तो इसके लिए हमें इसे आधे गंटे के लिए धक कर छोड़ देंगे तो आटे को धक के रखे हुए मुझे 30 मिनट हो चुके हैं तो चलिए एक बार आटे को चेक कर लेते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि हमारी सूजी भी अची तरह से फूल गई है और आटा भी हमारा और सक्त हो गया है तो अब हम इस आटे को 10-15 मिनट तक अची तरह से मसलेंगे तो इसके लिए प्लेट फॉर्म के ऊपर मैंने एक भून तेल डाला है ताकर जो हमारा आटा फ्लेट फॉर्म कई उपर चिपकेना यहां पर यहां पर बहुँच जादा तेल का यंजिप नहीं करना है इसे बईधी तेल डालना है जब तक कि हमारे आटे में इस तरीके का लचीला पन ना आ जाए तब तक हम इस आटे को खीच खीच कर मसल मसल कर तयार करेंगे तो यहां पर मुझे आटा मसलते हुए 10-12 मिनिट हो चुके हैं और जो हमारा आटा बिल्कुल लचीला और सॉफ्ट होकर तयार हो चुका है तो इस तरीके का लचीला पन आना बहुत इंपोर्टन है क्योंकि इसी से आपकी पानी कुई करारी बनकर तयार होगी तो आटा से जीतना हो साटे को अच्छी तरह से मसल मसल कर तयार कर लें तो हम इसे इस तरीके की सिलेंडर शेप देंगे और इसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और एक हिस्से को लेकर हम इसकी पूरियां बेल कर तयार करेंगे तो यहाँ पर हम दो हिस्से को उसी बावल में डाल कर इसे गीले कपड़े से अच्छी तरह से ढख देंगे तो यहाँ पर मैंने लिया है एक हलका गीला कपड़ा आप जिस भी कपड़े पर पूरी को बेल कर रखे वो कपड़ा हलका सा गीला होना चाहिए ताकि सारे पूरी को बेलने के बाद भी हमारी जो पूरी हो बिल्कुल सॉफ्ट हो पूरी अगर रखने के बाद कड़क हो जाएगी तो वो बिल्कुल फूलेगी नहीं तो अब हम एक लोई लेकर पूरी बेलना शुरू करेंगे आप यहाँ पर एक बाद का ध्यान रखे कि पूरी आ बेलते समय सुखे आंटे का बिल्कुल यूज ना करें इस तरीके से गुमा गुमा कर इस पूरीयों को बेल कर तयार करें तो इसे बेलने के पाद आप इसे बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा ना बेले तो बिल्कुल इसी तरीके की ठीकने सोनी चाहिए इस पूरीयों की अब हम लेंगे इस तरीके का एक डब्बे का धक्कन और इसी धक्कन से काट कर हम सारी पूरियों को तयार करेंगे अगर आपके पास कटर है तो आप उसका यूज कर सकते हैं तो इस तरीके से दबा दबा कर इस धक्कन से हम सारी पूरियों को एक साइज की काट कर तयार कर लेंगे तो इस तरीके से चाकु से एक साइड से उठा के इस पूरियों को निकाल ले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पूरियों की ठीकने से वो बिल्कुल पर्फेक्ट बनी है तो अब हम सारी पूरियों को उस टाविल पर रख देंगे और एक दूसरा कप्ड़ा लेंगे इसे भी हम हलका सा गीला कर लेंगे और इसी कप्ड़े से हम इस पूरियों को ढखेंगे ताकि जो हमारी पूरिया है और सूखे न तो यहाँ पे हमने सारी पूरियों को बेल कर तयार कर लिया है तो अब हम इस पूरियों को तलना शुरू करेंगे पूरी को तलने के लिए हमने यहाँ लिया है कढ़ाई में तेल और तेल को भी हमने अच्छी तर से गरम कर लिया है तो सबसे पहले हम वो पूरी तलेंगे जो हमने पहले बेल कर तयार की हुई है वहाँ से इस पूरियों को तलना शुरू करेंगे तो यहाँ पे आप पूरी तलते समय एक बात का ध्यान दखें जो पूरियों का निचला हिस्सा टावेल के उपर है वो कड़ाई में पूरियों को डालते समय नीचे ही रहना चाहिए क्योंकि अगर आप इस तरीके से पूरियों को तलेंगे तो वो बिल्कुल पर्फेक्ट बनकर त्यार होंगी इस तरीके से कर्ची से तेल उठा उठा कर आप पूरियों के उपर डालते रहें ताकि जो आपके पूरिया है हो दोनों तरब से अच्छी तरब से सिखकर तयार हो और बिल्कुल क्रिस्पी और करारी बने पूरियों को तलते समय आप गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई या बहुत ज़्यादा लो ना करें नहीं तो आपके जो पूरिया वो तलते समय बहुत अच्छी तलेंगी लेकिन बाद में वो सॉफ्ट हो जाएंगी तो इसलिए आप इसे मीडियम फ्लेम पर तलें और जब भी तलें तब भी आप पूरियों के उपर इस तरीके से तेल डालते रहें तब ही जो आपके पूरियों का रिजल्ट हो विल्कुल बजार जैसा परफेक्ट आएगा तो इसलिए आप इन बातों का ज़िदूर ध्यान दखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी पूरिया कितनी क्रिस्पी और करारी बनकर तयार हुई है तो यहाँ पर मैं आपको 2-3 पूरिया और तलकर दिखा देती हूँ कि आपको किस तरीके से पूरियों को तलना है कड़ाई में बहुत ज़्यदा आप एक साथ पूरियों को ना डालें 4-5-5 पूरिया डालकर आप इन पूरियों को तलें पूरिया जब भी आप कराही में डालें तो उसे पलटने के बाद इस तरीके से उसके उपर तेल डालना ना भूलें क्योंकि इसी ट्रिक से पूरिया कुरकुरी और करारी बनती है तो यही ट्रिक यूज़ करके हम सारी पूरियों को तलकर तयार कर लेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारी पूरिया कितनी क्रिस्पी और करारी बनकर तयार हुई है और इसमें एक भी पूरिय ऐसी नहीं है जो अच्छी तरह से फूली नहीं हो तो यह लिजिए मैं आपको इसे तोड़ कर भी दिखा देती हैं कि अंदर और बाहर से कितनी क्रिस्पी और करारी बनी हमारी पूरिया तो पानी पूरिय बनाने के बाद मैंने यहां पर पानी पूरि का तीखा और खटा मीठा पानी भी बनाया है आप इन दोनों तीखे मीठे पानी का वीडियो मेरे चैनल पर उपर दिये हुए आई बॉक्स पर क्लिक करके देख सकते हैं तो आप इन पूरियों में बूंदी बटाटा या फिर मूंग डाल कर किसी तरीके से भी सर्फ करें जो भी तरीका आपको पसंद हो तो आप इस तर अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें क्योंकि वह बिल्कुल फ्री है और अगर आपको यह रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में प्लीस अगर आपको म मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद